अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीखेंगे कि हम किस तरह से अपनी वेबसाइट का theme चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको पहले वेबसाइट दिखा देती हूँ कि हमारी वेबसाइट का अभी किस तरह से टेम्पलेट जो ऑटो है वो कैसा है, इस तरह का है, ठीक है। अभी यहाँ पे कोई भी पोस्ट नहीं हुई तो इस वजह से हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि ये किस तरह से शो होगा। तो क्या करती हूँ मैं अभी आपको एज अ डेमो पोस्ट यहाँ पे अपलोड कर देती हूँ, ठीक है, तो ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस तरह से हमारी जो है वेबसाइट वो दिखाई देगी एज अ डेमो, ठीक है। ये मैंने ख़ुद अभी नहीं लिखी, आपने ख़ुद लिखनी है जब आपने करनी है। मैं इसलिए ये अपलोड कर रही हूँ कि आपको पता चल जाए कि हमारी जो टेम्पलेट है वो किस तरह का दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमें पोस्ट करने से पहले अपनी वेबसाइट को जो है गूगल कंसोल पे इंडेक्स करना है, उसके बाद हमने अपनी प्रॉपर एक पोस्ट लिखनी है, वो किस तरह से लिखनी है उसके बारे में भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, बल्कि प्रॉपर एक पोस्ट करके दिखाऊंगी कि आपने उसके लिए कैसे कीवर्ड सर्च करना है और कैसे उसको आपने यहाँ पे वेब लिखना है और उसकी कैसे एसईओ करनी है पोस्ट की, ठीक है। तो यहाँ पे हम नेम दे देते हैं टाइटल में, ठीक है, यहाँ पे टाइटल दे देते हैं और यहाँ पे लेबल भी दे देते हैं। अभी लेबल्स देने के बाद यहाँ पे अब इसको कर लेते हैं पब्लिश। इसकी प्रॉपर सेटिंग किस तरह से होगी वो मैं आपको बताऊंगी जब प्रॉपर एक पोस्ट लिखना सिखाऊंगी। तो यहाँ से हम इसको कर लेते हैं कंफर्म। अब मैं जल्दी जल्दी से यहाँ पे पोस्ट जो है ना वो कर लेती हूँ चार पाँच, ताकि आपको पता चल सके कि हमारी जो टेम्पलेट है वो किस तरह भी दिखाई दे रही है और पोस्ट होगी तो वो किस तरह से दिखाई देगी। जी हाँ, मैंने जल्दी जल्दी से यहाँ पे पोस्टिंग कर ली है। अब क्या करती हूँ, अब एक दफ़ा आपको दोबारा से वेबसाइट का व्यू दिखाती हूँ कि ये हमारी किस तरह से वेबसाइट दिखाई दे रही है। ये देखिए हमारी वेबसाइट जो है वो इस तरह से दिखाई दे रही है, देख सकते हैं आप। अगर ये वाला ही हमारा टेम्पलेट रहे तो हमारी वेबसाइट्स इस तरह से दिखाई देंगी, लेकिन हमें टेम्पलेट वो वाला लगाना है जिस पे adsense अप्रूवल जल्दी मिल जाए। तो उसके लिए आपने क्या करना है, उसके लिए आपने सबसे पहले मैं कौन कौन से टेम्पलेट पे adsense अप्रूवल जल्दी मिल जाता है उस पर भी एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगी। लेकिन अभी के लिए हम जो टेम्पलेट यूज़ करने वाले हैं वो है स्पोर्ट्स मैगा, ठीक है। तो हम कर लेते हैं स्पोर्ट्स मेगा Blogger, ठीक है, ऐसे लिखना और इसको कर लेना आपने सर्च। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारी वेबसाइट दिखाई देंगी, जहाँ से मर्ज़ी आप डाउनलोड कर लें। मैं यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेती हूँ। इसको फ्री है, अभी आपने जब पहले वेबसाइट बनानी है तो आपने बिल्कुल फ्री चीज़ें जो है वही इस्तेमाल करनी है, ठीक है, वो यूज़ करनी है, ताकि जब आपने adsense अप्रूवल लेना है तब आपने बाई करनी है, ठीक है। यहाँ पे डाउनलोड पे आपने क्लिक करना है। अगर आप ना भी बाई करें तो भी आपको जो है adsense अप्रूवल मिल जाएगा, ठीक है। ये देखिए डाउनलोड जो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम क्या करते हैं, अब हम अपनी फ़ाइल को ओपन कर लेते हैं।
हमारी ये फ़ाइल जो है ये ओपन हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे क्लिक करने से आप देख सकते हैं कि ये फ़ाइल जो है ओपन नहीं हो रही है। यहाँ पे नीचे लिख के आ रहा है, यहाँ पे आप देखिएगा। अब हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख के आएगा कि कुड नॉट ओपन फ़ाइल. इसके इसके मोबाइल्स में, काफ़ी सारे मोबाइल्स में तो हो जाता है कि ओपन हो जाए, अगर ना हो तो आपने जो है प्ले स्टोर से यहाँ से आपने कर लेना है इंस्टॉल एब्स्ट्रैक्ट फ़ाइल, ठीक है, एक्सट्रैक्ट जिप फाइल, ये वाला आपने जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है ये वाला आपने कर लेना है, इस पर क्लिक और इसको आपने कर लेना है डाउनलोड, ठीक है, ये ये वाला, ठीक है। और जब आप उस फाइल को ओपन करेंगे तो फिर आपके सामने ऑप्शन आएंगे, तो आपने क्या करना है, आपने इसको इंस्टॉल करना है और इसको इंस्टॉल करने के बाद फिर आपने एब्स्ट्रैक्ट हेयर पे कर देना है क्लिक, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद मैंने पहले से करके रखा होगा तो मैं उसको अभी अपलोड कर देती हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, ठीक है। तो अब मैं आ जाती हूँ अपनी Blogger वेबसाइट पे। अभी हमारी जो वेबसाइट है इस तरह से दिखाई दे रही है, आप देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे अभी करते हैं theme अपलोड, theme के ऑप्शन पे आना है, यहाँ पे theme, theme के ऑप्शन पे आके आपने करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर आपको एक छोटा सा कस्टमाइज़ का जो बटन है वो दिखाई देगा और इस बटन के साथ आगे एक छोटा सा बटन यहाँ पे बना हुआ है, ये वाला बटन आपको भी दिखाई देगा, ठीक है। आपने इस छोटे से बटन पे करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। आपने यहाँ पे रीस्टोर का जो ऑप्शन है ना, इस पे आपने करना है क्लिक। क्लिक कर देते हैं इस पे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से फ़ाइल आएगी, ठीक है। एक दफ़ा रिस्टोर पे क्लिक करने के बाद अपलोड पे आपने करना है अपलोड फाइल यहाँ पे करनी है, तो आपने अपलोड पे कर देना है क्लिक। अपलोड पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह से फाइल्स ओपन हो जाएंगे कि ये देखें मेरे पास जो मैंने एब्स्ट्रैक्ट करके रखा हुआ है डॉक्यूमेंट वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस पे हम कर देते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद आप नीचे देखें यहाँ पे कस्टमाइज़ अभी अपलोड हो रहा है, यहाँ पे देखें नीचे रिस्टोर हो रहा है अभी theme. जब ये हो जाएगा तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा कि सक्सेसफुली जो है आपका theme अपलोड हो चुका है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा टाइम वेट करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे जो है theme अपलोड हो चुका है, वहाँ पे आ गया। अब हम क्या करते हैं, अभी आप पहले वाली फ़ाइल देख सकते हैं कि हमारी इस तरह से theme जो है हमारा शो हो रहा है, हमारी वेबसाइट इस तरह से दिखाई दे रही है। अब एक दफ़ा से मैं विज़िट करके आपको दिखा देती हूँ कि हमारी जो है वेबसाइट कैसे दिखाई देती है। व्यू Blog पे आप क्लिक करते हैं तो अब आप देखिएगा कि इसका व्यू बिल्कुल चेंज हो चुका होगा। ये देखें इसका व्यू प्रॉपर बिल्कुल चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि किस तरह की दिखाई दे रही है।
अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारी जो है वेबसाइट कैसे दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे हमने इसको प्रॉपर, हमने इसको एक प्रोफेशनल theme Template बनाना है। उसके लिए हमें यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसको हटाना पड़ेगी। फॉर एग्जांपल सबसे पहले यहाँ पे ऊपर आप देखें, ये हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आपको करके दिखाऊंगी कि हमने किस तरह से करना है। यहाँ पे ये देखते हैं आप, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर्स, अबाउट अस, होम, यहाँ पे पॉलिसी का पेज किस तरह से लगा सकते हैं, ठीक है, टर्म एंड कंडीशंस का, और एडवर्टाइज़ का यहाँ से किस तरह से हटाना है। सबसे पहले हमने ये काम करना है। उसके बाद हम यहाँ पे हमारी वेबसाइट, यहाँ पे हमारी वेबसाइट का लोगो कैसे आएगा, इसको हम किस तरह से हटाएंगे इस एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइज़ को। और यहाँ पे देखें, यहाँ पे हम किस तरह से अपने लिंक लगाएंगे सोशल मीडिया में, और यहाँ पे हम किस तरह से अपनी कैटेगरी अपनी नीच के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे और उसको एक प्रॉपर तरीके से मैनेज करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से हम इसको किस तरह से मैनेज करना है। हमने यहाँ पे ये जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी जिस तरह की भी, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, तो हमने इन सब चीज़ों को मैनेज करना है। अब ये जो है हमारी पोस्ट के रिलेटेड नहीं है, तो ये स्पॉन्सर है, तो हमने इसको भी हटाना है, ठीक है। ये सारा कुछ हम किस तरह से यहाँ से हटाएंगे ये हम नेक्स्ट वीडियो में सारा सीखेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा आप यहाँ पे नीचे भी देख सकते हैं कि हमने इसको फूटर को भी किस तरह से मैनेज करना है, हेडर फूटर को किस तरह से मैनेज करना है, ये सारा कुछ अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसको एक प्रॉपर कस्टमाइज़ करेंगे अपने टेम्पलेट को, और उसके बाद आप देखिएगा कि ये कितना प्रोफेशनल दिखाई देगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।